कैसे हो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो क्लास में हम प्रश्नावली तीन दशमलव दो का दूसरा सवाल सॉल्व करेंगे। चैप्टर का नाम है चतुर्भुजों को समझना। पहला सवाल हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। अगर आपने पहला सवाल नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप पहले सवाल को भी देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो देखो दूसरा सवाल है, एक समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात कीजिए, जिसकी पहले भाग में बोला है नौ भुजाएं हों और दूसरे भाग में बोला है पंद्रह भुजाएं हों। यानी बच्चों हमें पहले भाग में नौ भुजाओं वाले एक समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात करना है, ठीक है, और दूसरे भाग में हमें पंद्रह भुजाओं वाले एक समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात करना है। ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो बच्चों, ये समबहुभुज क्या होता है? तो बच्चों वो बहुभुज जिसकी सभी भुजाएं आपस में बराबर होती हैं और सभी अंतःकोण आपस में बराबर होते हैं, समबहुभुज होता है। ठीक है, और अंतःकोण अगर आपस में बराबर हैं बच्चों तो बहुभुज के सभी बाह्य कोण भी आपस में बराबर होते हैं। इसके अलावा सभी बाह्य कोणों का योगफल हमेशा तीन सौ साठ अंश होता है, चाहे बहुभुज कितनी भी भुजाओं वाला हो, नौ भुजाओं वाला हो, पंद्रह भुजाओं वाला हो, तीन भुजाओं वाला हो, पाँच भुजाओं वाला हो, चार भुजाओं वाला हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हर एक बहुभुज के सभी बाह्य कोणों का योगफल हमेशा हमेशा तीन सौ साठ अंश ही होता है, ये फिक्स है। ठीक है, और जिस बहुभुज की जितनी भुजाएं होती हैं बच्चों, उतने ही उसके अंतःकोण होते हैं और उतने ही उसके बाह्य कोण होते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो, जब कभी भी आपको इस तरह का प्रश्न दिया हो जिसमें आपको एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या दे रखी हो और आपसे प्रत्येक बाह्य कोण का माप पूछें, तो आपको क्या करना है, तीन सौ साठ को भुजाओं की संख्या से भाग दे देना है, तो आपको प्रत्येक बाह्य कोण का माप मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए इस सवाल को सॉल्व करते हैं। पहले भाग में बच्चों हमें समबहुभुज की कितनी भुजाएं दे रखी हैं, नौ भुजाएं दे रखी हैं। अब देखो बच्चों, अगर इस बहुभुज की नौ भुजाएं हैं तो इसके नौ अंतःकोण हैं और कुल नौ ही बाह्य कोण हैं। सभी अंतःकोण आपस में बराबर हैं और सभी बाह्य कोण भी आपस में बराबर हैं और सभी भुजाएं भी आपस में बराबर हैं। ठीक है, तो नौ बाह्य कोण है इसमें जो आपस में बराबर हैं। अब इन नौ के नौ बाह्य कोणों का योगफल कितना होगा बच्चों? तो जैसा कि अभी अभी हमने समझा कि कोई भी बहुभुज हो, चाहे नौ भुजाओं वाला बहुभुज हो चाहे पंद्रह भुजाओं वाला बहुभुज हो, बहुभुज के सभी बाह्य कोणों का योगफल तीन सौ साठ अंश होता है। तो इस बहुभुज के नौ के नौ बाह्य कोणों का योगफल कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ अंश हो जाएगा। हमें प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात करना है, तो हम क्या करेंगे बच्चों, सभी बाह्य कोणों के योगफल को भुजाओं की संख्या से भाग दे देंगे, तो हमें प्रत्येक बाह्य कोण का माप मिल जाएगा। अब बच्चों ऐसा हम कर क्यों रहे हैं, तो इसका कारण भी समझ लो।
360 अंश बच्चों क्या है? नौ बाह्य कोणों का योगफल है और ये कोण आपस में बराबर हैं। अगर हमें प्रत्येक बाह्य कोण का माप चाहिए तो हमें क्या करना होगा भाई? नौ बाह्य कोणों के योगफल को नौ बराबर भागों में बांट लेना है, तो हमें क्या मिल जाएगा? प्रत्येक बाह्य कोण का माप मिल जाएगा। ठीक है, इसीलिए हम बहुभुज के सभी बाह्य कोणों के योगफल को क्या करते हैं, भुजाओं की संख्या से भाग दे लेते हैं, तो हमें प्रत्येक बाह्य कोण का माप मिल जाता है। तो यहाँ पर भी हमने क्या किया, सभी बाह्य कोणों के योगफल को भुजाओं की संख्या से भाग दे दिया, तो हमें यहाँ क्या मिलेगा, प्रत्येक बाह्य कोण का माप। ठीक है, तो 9 से 360 को भाग दीजिए, 9 का भाग 36 में चार बार जाएगा, 0 बचेगा, तो हमें मिलेगा 40 अंश, यानी 40 डिग्री। तो भाई इस समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का माप हो जाता है 40 अंश। ये हो गया पहले भाग का आंसर। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए दूसरा भाग सॉल्व करते हैं। तो बच्चों दूसरे भाग में हमें समबहुभुज की पंद्रह भुजाएं दे रखी हैं। अब आपको इतना बताना है कि इस बहुभुज के सभी बाह्य कोणों का योगफल कितना होगा। तो भाई ये भी 360 अंश होगा। क्यों? क्योंकि बहुभुज चाहे पंद्रह भुजाओं वाला हो चाहे नौ भुजाओं वाला हो, बहुभुज के सभी बाह्य कोणों का योगफल 360 अंश होता है। अब हमें प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात करना है, तो हम क्या करेंगे बच्चों, 360 को भुजाओं की संख्या से भाग दे देंगे। 360 अंश बटे पंद्रह, पंद्रह का भाग 360 में देंगे, पंद्रह का भाग छत्तीस में दो, दो बार जाएगा, पंद्रह दूनी तीस, छः बचेगा, साठ हो जाएगा, इधर जीरो है तो साठ हो जाएगा। अब पंद्रह का भाग साठ में चार बार जाएगा, पंद्रह चौक साठ, तो हमें कितना मिलेगा, चौबीस अंश। ये हो गया बच्चों दूसरे भाग का आंसर, यानी इस बहुभुज का प्रत्येक बाह्य कोण चौबीस अंश का है। ठीक है, आई होप सवाल आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो क्लास में।